नमस्कार, आपका एक बार फिर से एबीपी न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। टूलकिट मामले में बेंगलुरु से disha ravi की गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने इस मामले में दो और आरोपियों को दो और आरोपियों के खिलाफ गैर कानूनी गैर जमानती वारंट जारी करवा दिया है। निकिता और जैकब और शांतनु, निकिता जैकब और शांतनु नाम के दो आरोपियों के खिलाफ दिल्ली पुलिस ने गैर जमानती वारंट जारी करवाया है। कल दोनों का जिक्र पुलिस ने इस साजिश में शामिल होने में किया था। पुलिस सूत्रों के मुताबिक निकिता जैकब पेशे से वकील है और मुंबई में रहती है। ये तस्वीरें आपके सामने हैं। पुलिस रिमांड पर ले जा रहे हैं दिशा को, उसको गिरफ्तार किया गया है। ग्रेटा टूलकिट को जो पहले सबसे पहले शेयर किया था उसी को लेकर सबसे बड़ा बवाल मचा हुआ है, क्योंकि ग्रेटा ने उस टूल किट को डिलीट करके फिर नई टूल किट को जारी किया। लेकिन अब इसमें नया मोड़ आ गया है। निकिता जैकब को गिरफ्तार कर लिया गया है, उसके साथ उसके सहयोगी को भी गिरफ्तार किया गया है। दोनों के खिलाफ भी मामला दर्ज किया है। निकिता जैकब मुंबई की रहने वाली है और वकील है। टूलकिट मामले में दो और के खिलाफ अब गिरफ्तारी वारंट जारी कर दिया गया है। निकिता जैकब और शांतनु के खिलाफ ये गैर जमानती वारंट जारी किया गया है। दोनों के खिलाफ साजिश में शामिल होने का आरोप लगाया गया है। तो disha ravi के बाद अब इस मामले में और भी गिरफ्तारियां होंगी। इसके लिए बाकायदा गैर जमानती वारंट जारी कर दिया गया है। चार तस्वीरें के जरिए हम इस मामले की पूरी कहानी आपके सामने रख रहे हैं। उधर Greta Thunberg टूलकिट मामले में गिरफ्तारी हुई है बेंगलुरु की क्लाइमेट एक्टिविस्ट disha ravi की। disha ravi को लेकर सरकार और विपक्ष आमने सामने हैं। दिशा को कल दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने बेंगलुरु से गिरफ्तार किया था। गिरफ्तारी के बाद उसे दिल्ली की एक अदालत में पेश किया गया। अदालत ने दिशा को पांच दिन की पुलिस रिमांड पर भेजा है। दिशा पर आरोप है कि उसने टूल किट को एडिट किया और उसमें कुछ ऐसी चीजें जोड़कर उसे आगे भेजा जो कि देशद्रोह के दायरे में आती हैं। लेकिन दिशा की गिरफ्तारी का कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने जोरदार विरोध किया है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी और महासचिव priyanka gandhi ने ट्वीट करके दिशा की गिरफ्तारी को लेकर सरकार पर निशाना साधा है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि दिशा की गिरफ्तारी लोकतंत्र पर अभूतपूर्व हमला है। उधर बीजेपी ने दिशा की गिरफ्तारी को सही करार दिया है। केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत और हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने ट्वीट करके दिशा की गिरफ्तारी को सही बताया है। तो हम आपको लगातार इन तस्वीरों के जरिए आपको बता रहे हैं कि कैसे इस मामले में किसान आंदोलन के बाद जो टूल किट Greta Thunberg ने जारी की थी, उस मामले में गिरफ्तारी के बाद अब नए लोगों की गिरफ्तारी के गिरफ्तारी की तलवार उनके सर पर लटक रही है। दिश-, दिशा की गिरफ्तारी को लेकर कांग्रेस सरकार पर हमलावर है कांग्रेस नेता और पूर्व कानून मंत्री kapil sibal. kapil sibal ने पूछा कि सरकार 21-22 साल की एक लड़की से क्यों डर रही है। सिब्बल ने बात की एबीपी न्यूज के संवाददाता आशीष कुमार सिंह से।
disha ravi के खिलाफ कानूनी कार्रवाई को लेकर के काफी चर्चाएँ हो रही हैं। एक तरह से जो उसको लेकर के लोगों की राय है वो दो तरह से डिवाइडेड है। हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, देश के बड़े लीगल ल्यूमिनरी kapil sibal साहब है, जिन्होंने कुछ देर पहले ट्वीट करके अपनी राय इस पे व्यक्त की है। सिब्बल साहब, आपका मैं ट्वीट देख रहा था, आपने इसमें कहा है कि स्टेट क्या डर गया है, और बड़ी बात आप ये लिख रहे हैं कि इज दिस टॉलरेंस, तो आपको क्यों लगता है कि स्टेट टॉलरेंस?
नहीं देखिए, ऐसा है कि ये राष्ट्र एक 21-22 साल की लड़की से क्या डरता है? क्या उसके ट्वीट से डरता है? हमारा राष्ट्र, हमारा देश जो चीन से नहीं डरता, नहीं डरता ना चीन से, हम हम सरकार के साथ खड़े हुए हैं। 21 साल की बच्ची, 21 साल की लड़की के खिलाफ आप उसको उसको आप जेल में भेजकर आपको क्या मिलेगा?
सर, आर्ग्यूमेंट तो पुलिस का ये है ना कि टूल किट को स्प्रेड किया, बनाने में भूमिका निभाई, ग्रेटा के साथ पहले से जुड़ी हुई थी,
तो फिर ग्रेटा को बनाना चाहिए ना आरोपी, क्यों नहीं बनाते? अरे भैया, जिसने टूल किट बनाई उसको तो आरोपी बनाओ। और जो भी जो भी इनसे, इन्होंने तो ट्वीट किया ना किसान के साथ, हाँ तो स्प्रेड तो करना भैया, अगर कोई किसान के साथ खड़ा होगा तो स्प्रेड तो करेगा ना।
स्प्रेड करने में भूमिका निभाई।
तो क्या किसान के साथ खड़े होने में तो फिर जो वहां बैठे हुए हैं, जो लोग वहां प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ठीक है ना, फिर उनको आप आरोपी बनाओ, उनसे तो आप डरते हो।
दे, दे सस्पेक्ट कि सर इसके पीछे कोई लार्जर कॉन्स्पिरेसी तो नहीं।
यही तो मैं कह रहा हूं ना, अगर लार्जर कंस्पिरेसी है तो कौन कर रहा है कंस्पिरेसी? Greta Thunberg, तो बनाओ ना उसको। आप डरते क्यों? आप इसलिए डरते हो कि अगर आप उसको बनाओगे तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक मुद्दा बन जाएगा। यहां तो आप किसी को जेल भेज दोगे तो वो बेचारे सालों साल लड़ते रहेंगे। और फिर ये जो डरावा फैला रहे हो जनता के बीच, युवाओं के बीच, कि अगर आप ऐसा कोई सरकार के खिलाफ कोई भी बयान देगो, ऐसा कोई फार्म प्रोटेस्ट जो किसान अब प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनके साथ खड़े हो गए, तो फिर यही आपका नतीजा यही होगा कि आपको भी जेल भेजा जाएगा।
तो kapil sibal कह रहे हैं कि इस मामले में सरकार ने जल्दबाजी की है, सरकार ने देशद्रोह का जो मुकदमा लगाया है वो गलत है। हमारे साथ एबीपी न्यूज़ के तीन संवाददाता भी हैं, लेकिन इस बीच खबर आ रही है अनिल विज को लेकर। अनिल विज ने एक बड़ी बात कही है इसी मामले को लेकर, क्या कहा है आपको सुनवाने की कोशिश करेंगे, आपको बताने की कोशिश करते हैं। अनिल विज को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है कि disha Ravi की गिरफ्तारी और उसके बाद दो लोगों को गैर जमानती वारंट को लेकर अनिल विज ने एक बड़ी बात कही है। हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज का disha Ravi पर ट्वीट है, देश विरोधियों का समूल नाश कर देना चाहिए, ये बात लिखी है अनिल विज ने। फिर चाहे वो दिशा रव-, disha Ravi हो या कोई और, जिसके दिमाग में देश विरोध का बीज है उसका नाश जरूरी है। तो हम सीधे चलते हैं हमारे संवाददाता नीरज पांडे के पास और नीरज पांडे से जानकारी लेते हैं। नीरज, क्या अपडेट है, क्या ट्वीट करके किस पर निशाना साधा है?
देखिए, disha Ravi की गिरफ्तारी को लेकर कांग्रेस के लोग जिस तरह से ट्वीट कर रहे हैं, जिस तरह समर्थन जिस तरह सरकार का विरोध कर रहे हैं, उस पर अनिल विज का ट्वीट है और उन्होंने कहा है कि देश विरोधी जो ताकतें हैं उनको उनको नष्ट कर देना चाहिए और इस गिरफ्तारी को भी उन्होंने सही करार दिया। हमारे साथ बात करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव तरुण चुग जी, उनसे भी इस विषय पर हम बात करते हैं कि आखिर उनकी क्या राय है। सर, दिशा disha Ravi की गिरफ्तारी को लेकर कांग्रेस ने हल्ला मचा रखा है, वो लगातार इस गिरफ्तारी को गलत करार दे रहे हैं। आज खुद kapil sibal ने एबीपी न्यूज़ से बात जब की तो उन्होंने कहा कि 21-22 साल की लड़की को आप लोग जेल भेज रहे हैं, एक बार कोई जेल चला जाएगा तो वो फिर कैसे बाहर निकल आएगा।
मेरे को दुख हो रहा है कि आज देश के लाल किले पर हमले की साजिशकर्ताओं के साथ कौन खड़ा है? देश के एक जाने माने वकील, कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता, क्या अब पॉलिटिक्स इतनी बड़ी हो गई कि देश की एकता अखंडता छोटी हो गई? देश के राष्ट्रीय ध्वज का अपमान करने वाले, देश के राष्ट्रीय चिन्ह का अपमान करने वाले, देश के एक राष्ट्रीय स्मारक का अपमान करने वालों के हक में, जिन्होंने एक षड्यंत्र के तहत पूरा षड्यंत्र रचकर वातावरण को खराब किया। आपने नाम तो रख लिया पर्यावरणविद, लेकिन देश की एकता अखंडता के पर्यावरण को वो खराब कर रहे हैं। ये क्या पर्यावरण, देश की एकता अखंडता का पर्यावरण महत्वपूर्ण नहीं है?
priyanka gandhi ने भी सपोर्ट किया है, disha Ravi की जो गिरफ्तारी हुई उसका विरोध किया।
ऐसा है, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी तो चाइना की सपोर्ट करते हैं, पाकिस्तान की भी सपोर्ट करते हैं, क्या आप उनके साथ जाके खड़े हो जाएं? ये तो वही लोग हैं, सेना के जो जवान हैं उनसे गोलियों का हिसाब मांगते हैं, लाशों का हिसाब मांगते हैं, और जो लोग देश के खिलाफ काम कर रहे हैं उनके साथ खड़े हो जाते हैं। ये तो अफजल गुरु के लिए रात को देश की न्यायालय को खुलाने की, जब भी देश के खिलाफ बात आएगी तो ये एक गैंग है जो पूरी तरह वहां खड़ा मिलता है। दुर्भाग्य है, देश का न्यायालय, देश की कानून व्यवस्था पर हमें पूरा
मतलब आप मानते हैं कि जो कांग्रेस के लोग हैं या दूसरे जो लोग हैं, सरकार के किए जा रहे कामों को या इस तरह की कानूनी प्रक्रियाओं के तहत जो लोग अरेस्ट किए जा रहे हैं उनका अगर समर्थन करते हैं तो सरकार का विरोध है।
ऐसा है कि वो सरकार का नहीं, देश की एकता और अखंडता का विरोध कर रहे हैं। kapil sibal जी, आप हमारा विरोध करिए, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप देश की कानून व्यवस्था को ताक पर रखेंगे, आप देश के राष्ट्रीय स्मारकों के अपमान को सामने रखकर भी उनके साथ खड़े हो जाएंगे, देश के राष्ट्रीय ध्वज के अपमान करने वालों के साथ खड़े हो जाएंगे। मैं पूछना चाहता हूं कपिल साहब, जब दे एनआईए ने 16 जनवरी को कार्रवाई शुरू की कि बाहर से फंडिंग आ रही है, तो आप कहे, आपका मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह दीप सिद्धू के वकील बन जाते हैं, और 26 जनवरी को घटना होती है तो आप दीप सिद्धू बीजेपी का आदमी है, हम पकड़ लाते हैं तो आप गलत कर रहे हैं। क्या गलत है इसमें? क्या देश के राष्ट्रीय स्मारकों के अपमान को करने वाले लोग क्या देश के राष्ट्रीय ध्वज का अपमान करने वाले लोग, देश की एकता अखंडता के खिलाफ षड्यंत्र करने वाले लोगों के वकील आज कांग्रेस पार्टी बन गई? राहुल गांधी, priyanka gandhi, kapil sibal, ये एक लंबी फौज, इन्होंने अब ठेका ले लिया देश के खिलाफ काम करने का।
नीरज,
दुर्भाग्यपूर्ण है।
मतलब disha ravi की गिरफ्तारी सही मानते हैं आप?
कानून जो काम कर रहा है, आप कानून पुलिस के हाथ में क्यों रोकना चाहते हो?
नीरज आप बात कर रहे हैं इस समय बीजेपी के महासचिव तरुण चुग से।
क्यों उन गलों के गरेबानों का हाथ जान।
तरुण चुग का कहना है कि जो ये देश की एकता और अखंडता है उसके पर्यावरण को ये पर्यावरण एक्टिविस्ट खराब करने की कोशिश कर रही है और सरकार की कोशिश है कि ऐसे पर्यावरणविद जो देश की एकता अखंडता को चोट पहुंचाना चाहते हैं उससे देश की सुरक्षा की जाए। kapil sibal से बात की थी। आशीष, कांग्रेस सीधे सीधे कह रही है कि 21 साल की बच्ची से सरकार क्यों डर रही है, लेकिन इसी तरह के मामले तमाम ऐसे लड़कों पर, बच्चों पर यूपीए सरकार में भी लगे जब अन्ना आंदोलन चल रहा था, जब अन्ना, अन्ना हजारे आंदोलन कर रहे थे, उस समय सरकार ने ये बात नहीं कही थी।
बिल्कुल ठीक कह रही हैं, ये सवाल बिल्कुल लाजमी है विकास। आप जिस एपिसोड का हवाला दे रहे हैं, निश्चित तौर पर उस समय इस तरह की गिरफ्तारियां हुई थी जब पूरे देश में इस बात पर सवाल खड़े किए गए थे यूपीए सरकार पर कि आप ऐसे लोग जो कि अपना मत सामने रख रहे हैं और विरोध दर्ज करा रहे हैं, उनके, उनके खिलाफ गिरफ्तारी क्यों कर रहे हैं। आ, मुझे लगता है कि आ, बात विवाद है, पॉलिटिक्स है। आज सत्ता पक्ष में कोई और है, विपक्ष में कांग्रेस, और इस वजह से ये सवाल खड़े किए जा रहे हैं। हालाँकि विकास, आप देख रहे हैं कि इस मुद्दे को लेकर के जब से किसान आंदोलन शुरू हुआ है तब से राहुल गांधी, priyanka gandhi, कांग्रेस की तमाम लीडरशिप इस मामले को लेकर काफी मुखर है और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इसमें राजनीति जरूर है और इसी वजह से भरसक कोशिश की जा रही है कि इन गिरफ्तारियों को लेकर के मोदी सरकार को घेरने की कोशिश की जाए।
हम्म।
आर्ग्यूमेंट जरूर ये है कि kapil sibal से जब मैंने बात की थी विकास, जिसका हवाला आपने दिया, उन्होंने कहा कि कई ऐसे मामले हैं सुप्रीम कोर्ट में जिसमें खालिस्तान के लड़कों, कुछ यंग बच्चों ने नारे लगाए थे, सुप्रीम कोर्ट ने उसको रद्द कर दिया था ये कह करके कि इन लोगों को समझाने और बुझाने की जरूरत है, ना कि इन पर इस तरह के मुकदमे गढ़ने की जरूरत है।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि इसको मैं इस तरह से देखता हूं कि ये पॉलिटिकल डिस्कोर्स है जिसमें एक दूसरे को के खिलाफ पॉलिटिकल पॉइंट स्कोर करने की।
हम्म। जी आशीष, आशीष आपको बीच में रोकूंगा। हमारे साथ दिल्ली से संवाददाता अभिषेक रावत भी बने हुए हैं, उनसे जल्दी से अपडेट ले लेते हैं। अभिषेक, क्या अपडेट है इस मामले में? दो और लोगों के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया है पुलिस ने।
देख जी विकास, अब तक का जो सबसे बड़ा अपडेट है वो यही है कि इस मामले में शांतनु और निकिता जैकब दो शख्स हैं ये, इनके खिलाफ एनबीडब्ल्यू इशू करवाया है दिल्ली पुलिस ने, क्योंकि कल ही जब दिल्ली पुलिस ने दिशा को पेश करा था, अदालत में रिमांड मांगी थी, तो ये दो नाम का खुलासा भी करा था और कहा था कि ये दो नाम भी इस टूल किट को एडिट करने में शामिल है। और दूसरे पहलू को अगर हम जानें तो ये है कि ये दोनों भी कहीं ना कहीं टूल किट को तैयार करने में इनका भी हाथ है।
हम्म।
अगर हम निकिता जैकब की बात करें तो वो पेशे से वकील बताई जा रही हैं और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, सवाल ये उठाया जा रहा है कि आखिर टूल किट में ऐसी क्या चीज़ थी जो वो देश विरोधी हो गई।
जी।
तो इसमें दिल्ली पुलिस के सूत्रों ने जो जानकारी दी है वो ये है कि ये आंदोलन किसानों से जुड़ा हुआ है, तो फिर इस टूल किट में ऐसी बातें क्यों लिखी गई कि ये भारत के।
बिल्कुल अभिषेक, आंदोलन किसानों से जुड़ा हुआ है, लेकिन टूल किट को लेकर दिल्ली पुलिस का कहना है कि इसमें पेयोटिक फाउंडेशन जुड़ा हुआ है जो कि खालिस्तान समर्थक है, विदेशों से पैसा जा रहा था और इस बहाने देश की अखंडता और शांति सद्भाव को चोट पहुंचाने की कोशिश की जा रही थी।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।